बात शुरू करता हूँ अपनी assignment से, जो 2015 में मैंने एक assignment लिखी थी। ज़रा चलते हैं उस assignment पे, फिर मैं आपको बताता हूँ कि मैंने क्या मेसी लुक दी है इसको भाई। ये देखें, एक्चुअली हुआ क्या, मुझे लगा कि माइक्रोसॉफ्ट के ऊपर रिबन के ऊपर दी हुई हर चीज़ को मैंने यहाँ पर इस्तेमाल करना है, बस किसी तरीके से सर को ये पता लग जाए कि भाई इसको सारा पता है, इसको तो सारे रिबन्स का पता है, इसको ये भी पता है फ़ॉन्ट बड़ी छोटी हो जाती है, इसको ये भी पता है स्टाइल्स फ़ॉन्ट के होते हैं, और ये तो इमेज भी डाल लेता है भाई, ये क्या हो क्या रहा है। तो असल में मैंने ये देखिए क्या किया, ये पेज नंबर वन इसके साथ ये वेब वर्जन इसकी यहाँ पर ज़रूरत नहीं थी, ये मेरा यहाँ पर रोल नंबर की ज़रूरत नहीं थी, फिर ये पता नहीं कहाँ से उठा के एक स्टाइलिश सा फ़ॉन्ट डाला, और उसके बाद मैंने इमेज को यहाँ पर लिखा, इसकी कोई डिस्क्रिप्शन नहीं है। फिर यहाँ पर वेब का 14 का मेरा आ रहा है, देखिए 14 आ रहा है मेरे फ़ॉन्ट का साइज़, और फिर मैं यूँ चलता गया नीचे नीचे नीचे, और फिर ये देखिए मैंने, और एंड पर ये देखिए मैंने अपना नाम भी लिखा, और पता नहीं कहाँ से मैंने इमेजेस उठा के लगाई और एक कंक्लूजन दी जिसको मैंने दरमियान में लिखा। वाह, ये यानी कि एक नया तरीका मैंने अपने पास से बना लिया था। और एट द एंड मैंने अपना नाम लिखा कि भाई इतनी एफर्ट की मैंने, तीन पेजेस बनाए जिसमें एक दो तीन चार और पांच इमेजेस डाली, कहीं सर को ये लाजमी पता लगे कि भाई मैंने बड़ी एफर्ट किया। और तो ये भाई एक फजूल किस्म की assignment थी। जब तक आपकी assignment को, आप अपनी assignment को कोई प्रोफेशनल लुक नहीं देंगे, ऐसी लुक जिसमें assignments होती हैं, तब तक आप ये उम्मीद ना रखें कि आपको assignments के मार्क्स अच्छे मिलेंगे। अगर आप किसी स्ट्रक्चर में रह के assignment बनाएंगे तो फिर आपकी assignment में आप मतलूबा चीज़ ना भी हो, टीचर कम से कम कुछ ना कुछ मार्क्स ज़रूर देगा। तो आज की वीडियो है इसी मुतल्लिक जिसे आप पूरा देखने वाले हैं, और फिर उसके बाद आप भी अपनी assignments में चेंजिंग करेंगे, क्योंकि आप लर्न करके जब उस लर्निंग को अपने ऊपर आप इम्प्लीमेंट करेंगे तो तब मुझे ज़्यादा खुशी होगी। उस assignment की नोक पलक संवारने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि काइंडली मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरों के साथ शेयर भी कीजिए। इसमें आपको चार चीज़ें मिलेंगी। First of all content writing क्या है, उससे रिलेटेड चीज़ें और इससे आप अर्निंग कैसे कर सकते हैं, ऑनलाइन अर्निंग के डिफरेंट मेथड्स, ऐसे मेथड जो कैलकुलेटेड हैं जिनसे वाकई अर्निंग आपको मिलेगी, और Academic Writing जिसके अंदर मैंने अभी आपको बताया है, जिसके अंदर आज हम वीडियो बनाने जा रहे हैं कि हमारी assignment कैसी होनी चाहिए और ट्रेंडिंग्स जो भी टॉपिक होंगे उसके ऊपर आपको वीडियो मिलती रहेगी। तो इसको आप ना सिर्फ सब्सक्राइब करें बल्कि बेल वाले बटन पे भी क्लिक कर दें, आइकन पे, ताकि आपको वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे और आपको पता लगता रहे कि आपका भाई किन सॉल्यूशंस की तरफ आपको लेके जा रहा है। तो चलें वीडियो की तरफ चलते हैं। तो लें जनाब, मैं आपको लेके जा रहा हूँ आई ट्रिपल ई की फॉर्मेटिंग पे। आई ट्रिपल ई है क्या, इसमें आपको ज़्यादा घुसने की ज़रूरत नहीं, बस ये समझ लें कि टेक्नोलॉजी एडवांसमेंट की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पूरी दुनिया में टेक्नोलॉजी के एडवांसमेंट को मेजर करती है, पेपर्स को पब्लिश करती है और चीज़ों के स्टैंडर्ड्स क्रिएट करती है या देती है। तो हम एक्चुअली इसकी आई ट्रिपल ई के अंदर रहते हुए, आप बेशक किसी भी डिग्री से हों, आप किसी कंप्यूटर साइंस की डिग्री से हों, आप ह्यूमन साइंसेज की किसी डिग्री से हों, आप बेशक बी बी ए कर रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन में हैं, बिजनेस में हैं, किसी भी डिग्री से आपका लिंक है, तो ये तरीका आप सबके लिए वैलिड है। तो आप सब ज़रा इसको गौर से देखें। अब ये पैराग्राफ है जिसके अंदर आई ट्रिपल ई की अपनी एक स्टैंडर्ड दिया हुआ है। मैं इस पैराग्राफ को फॉलो करता जाऊंगा और उसी assignment को लाइव आपके सामने चेंज करता जाऊंगा और हम देखेंगे क्या ये बात ठीक कर रहा है, क्या लुक में कोई तब्दीली आई है और क्या हम हम इस स्टैंडर्ड में रहते हुए अपने assignment को अच्छा करने के काबिल हो गए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि यहाँ पर वो कह रहा है कि आपका पेपर साइज़ ये होना चाहिए, बाय डिफ़ॉल्ट Word के अंदर पेपर का साइज़ यही होगा। तो हम आगे चलते हैं, पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन होनी चाहिए, we are already in portrait orientation, यानी कि पोर्ट्रेट इस तरह वाले को बोलते हैं, वर्टिकल वाले को। तो ये ऑलरेडी हम पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन के अंदर है। इससे आगे इसने क्या बोला कि paragraph should be block style, no indent and 1.5 spaced. Paragraph जो है वो ब्लॉक्ड स्टाइल के होना चाहिए, यहाँ पर ये ब्लॉक्ड नहीं है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो चलते हैं, ये जस्टिफाई जब मैं करूँगा तो ब्लॉक्ड स्टाइल के आपको लगने लगेंगे। मैं इसको यहाँ से इमेजेस को फर्स्ट ऑफ ऑल तो डिलीट कर रहा हूँ, तो मैं इमेजेस को सिंपल यहाँ से डिलीट कर रहा हूँ फिलहाल अभी के लिए, ठीक है। तो ये मैंने इमेजेस यहाँ से सारी की सारी डिलीट कर दी, ये ये देखिए, और ये भी एंड पर मैंने इसको भी यहाँ से डिलीट कर दिया। तो मैं यहाँ पर आ रहा हूँ, इसको मैं क्या करूँगा, जस्टिफाई करूँगा। जस्टिफाई कैसे करूँगा, इसको सिलेक्ट करूँगा, यहाँ से जाके मैं इसको सिंपल जस्टिफाई कर दूंगा। तो होगा क्या कि ये देखिए अब ये ब्लॉक टाइप लग रहा है आपको, ब्लॉक के अंदर आ गया है। अब इससे आगे चलते हैं, मैं सारे पैराग्राफ को अगर ऐसा कर लेता हूँ तो देखते हैं कैसी लुक आती है। आपको ये पहले से ज़रा ज़्यादा अच्छा और इंसान के बच्चों वाली लुक दे रहा होगा कि अ, सारे के सारी लाइन के वर्ड्स एक जगह पर जाकर एंड हो रहे हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल पहली टिप ये है कि आपको ब्लॉक, ये जस्टिफाई के अंदर आपको अपने पैराग्राफ को लेके जाना है। तो मैं इसको ज़रा यहाँ से ब्लॉक करने के लिए, ये देखिए मैं अपने पैरा, इसको पैराग्राफ फॉर्म में ले आया और ये देखें ब्लॉक्ड हो गया। और इसको भी मैं यहीं से उठा के ले जाके वहाँ पर ब्लॉक करूँगा। ये देखिए जनाब ये जस्टिफाई हो गया, सॉरी जस्टिफाई करूँगा, ये लें जनाब ये सारे के सारे हो गए जस्टिफाई। अब ये assignment पहले से कुछ बेटर लुक दे रही है। मैं आपको इसका प्रीवियस वर्जन भी दिखाऊंगा और ये वाला वर्जन भी दिखाऊंगा, ठीक है। तो मैं इस वर्जन को दिखाने के लिए इसको भी डेस्कटॉप पर सेव कर देता हूँ और डेस्कटॉप पर सेव करने के बाद मैं इसको चलें लेटर assignment के नाम से इसको सेव करता हूँ। वहाँ पे लेटर वेब के नाम से मैंने इसको सेव कर दिया ताकि आपको मैं बाद में कंपैरिजन दे सकूँ। अच्छा, इसके बाद I triple E वाले हजरात क्या कहते हैं, वो कह रहे हैं कि जनाब वन पॉइंट फाइव स्पेस्ड होना चाहिए, यानी कि लाइन स्पेसिंग जो है ना, एक लाइन का दूसरी लाइन से फासला 1.5 होना चाहिए। तो मैं पूरे को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर जाऊँगा, ये पैराग्राफ जहाँ लिखा है ना ये वाला हिस्सा, इसके ऊपर ये यहाँ पर जाऊँगा और यहाँ से जाके 1.5 की स्पेसिंग में दे दूंगा। मैं सिलेक्ट कर दूंगा, ये लें जनाब पूरी की पूरी assignment 1.5 की स्पेस लाइन स्पेसिंग के अंदर आ चुकी है, ठीक है। इसके बाद वहाँ पर क्या लिखा हुआ है हम उसको पढ़ते हैं। उन्होंने लिखा है कि do not start new section on a new page, यानी कि double space between paragraph, paragraph के दरमियान डबल स्पेस होनी चाहिए बिफोर हेडिंग्स। पैराग्राफ के दरमियान डबल स्पेस का मतलब ये है कि जब आप इस तरह जस्टिफाई करते हैं ना तो डबल स्पेस करने से नेक्स्ट पैराग्राफ नेक्स्ट लाइन पे ठीक तरह से चला जाता है, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर डबल स्पेस बिटवीन ये भी हो गया, लीव वन मार्जिन वन, अच्छा ये एक इंच का मार्जिन आपने रखना है पेज के चारों जानिब, और अभी बाय डिफ़ॉल्ट भी आप देख रहे हैं कि एक इंच का मार्जिन इसके चारों जानिब है। लेकिन जब आप फाइनल ईयर की डॉक्यूमेंटेशन बना रहे होंगे ना तो वहाँ पर वो लेफ्ट साइड पर 1.5 इंचेस का मार्जिन यूजुअली मांगते हैं। तो वो क्यों मांगते हैं, असल में इस तरफ से बाइंड होना होता है आपकी डॉक्यूमेंटेशन में, तो वो बाइंडिंग के लिए फिर थोड़ा सा टेक्स्ट को आगे कर देते हैं, यानी कि 1.5 की जब मार्जिन होगा तो टेक्स्ट ऑटोमेटिकली थोड़ा सा आगे चला जाएगा। तो हम इसके बाद देखते हैं कि उन्होंने हमसे क्या कहा है। तो इसके बाद वो हमसे कह रहे हैं कि number your paper including the first page, आप अपने पेज को नंबर दीजिए, जो मैंने यहाँ पर नंबर दिया हुआ है। लेकिन यहाँ पर मैंने क्या किया है कि बड़ा अजीब सा करके मैंने यहाँ पर ये नंबर दिया हुआ है।
तो मुझे यहाँ से पेज नंबर बेसिकली सिलेक्ट करना है। ये पेज नंबर मैंने दिया है, इसको मैं बॉटम पे ले जाऊँगा, <clears throat> यानी कि पहले ये टॉप पे है, इसको मैं बॉटम राइट पे लेके जा रहा हूँ पेज नंबर को, ठीक है। अब पेज नंबर यहाँ पर शो होगा, पहले कहाँ पे हो रहा था, यहाँ ऊपर, ये देखिए यहाँ पर। <clears throat> तो मैं इसको पेज नंबर को सिंपल यहाँ पर लेके जा रहा हूँ, तो मैं एंटर कर देता हूँ। अच्छा जनाब, मेरा पेज नंबर वहाँ पर चला गया। अब ये वाला पेज यहाँ से मुझे रिमूव करना पड़ेगा, ये वाला नंबर वो बाद में लेटर ऑन रिमूव कर लेते हैं। आप पहले बाकी चीज़ों को देखिए, ये ये हेडर के अंदर की सेटिंग है, इसको बाद में चेक करते हैं। अच्छा, इसके बाद उन्होंने क्या लिखा है, उन्होंने लिखा हुआ है कि जनाब आप number your paper including first page आपने देना है। Preferred font for the main text is Times और Times New Roman, 11 point size. The title just should be centered on page 1 on the paper. Please type the 18 point four size, uh, 18 type in 18 font size. The preferred font style is Calibri. वो कह रहा है कि आपका जितने भी टाइटल्स हैं ना वो कैलिब्री में होने चाहिए। <clears throat> सपोज ये मेरा टाइटल है, इसको कैलिब्री में होना चाहिए, ठीक है, मैं इसको कैलिब्री में कर देता हूँ। और जो आपकी मेन टेक्स्ट है ये वाली, इसको टाइम्स न्यू रोमन में होना चाहिए, जो ऑलरेडी टाइम्स न्यू रोमन में ही है। अच्छा, अब इसने साथ पॉइंट ऑफ साइज भी बताया कि हमारी जो मेन टेक्स्ट है ना ये वाली, ये 11 की होनी चाहिए, मतलब मैं सारे को अभी फिलहाल के लिए 11 कर देता हूँ सेलेक्ट करने के बाद। ये 11 की होनी चाहिए आपकी, फॉन्ट का साइज़ 11 होना चाहिए, और जो आपकी हेडिंग्स हैं या मेन फॉन्ट है उसका साइज़ 18 होना चाहिए, ठीक है। तो मैं यहाँ पर जाके उसको 18 कर रहा हूँ। तो ये देखिए, ये सपोज मेरा मेन है, इस फॉन्ट को मैं यहाँ से 18 कर देता हूँ। तो सिंपल ये देखिए, ये यहाँ पर 18 हो गया और कैलिब्री में है और नीचे वाले टाइम्स न्यू रोमन में है। आगे पढ़ते हैं। The preferred font style Calibri heading should be typed in bold capital letters, font size 12। ठीक हो गया। तो जो हेडिंग्स हैं, ये वाली हेडिंग्स हैं, हेडिंग 1, हेडिंग 2 और हेडिंग 3। तो कह रहे हैं कि हेडिंग जो है ये आपकी लाजमी होनी चाहिए, इसका साइज़ 12 हो और ये बोल्ड हो, ठीक है। तो इसका साइज़ 12 होना चाहिए, 12, तो मैं इसको साइज़ 12 करता हूँ और इसको बोल्ड कर देता हूँ। ये लीजिए, एक मेरी ये हेडिंग थी। लें जनाब, मैं अपनी सारी की सारी हेडिंग्स को कर चुका हूँ, इन मतलब इनको 12 इसका कर चुका हूँ, लाइन इसका टेक्स्ट का फॉन्ट का साइज़, और इसको मैं बोल्ड भी कर चुका हूँ, ठीक है। तो अगर अब आप देखें तो आपको ये assignment कुछ थोड़ी थोड़ी, अ, मतलब अच्छी प्रोफेशनल वाली लुक देती हुई नज़र आएगी, मैं भी आपको दिखाता हूँ। तो ये हो गया आपके वेब वर्जन। अब ये वही वाली assignment है भाई, इसका सारे का ज़रा कलर भी सेम कर दूँ। अ, भले वक्तों की बात है, पता नहीं कहाँ कहाँ से डाटा उठा के लगाया होगा यहाँ पर मैंने, ठीक है। तो मैं इसका ज़रा साइज़ यहाँ से ब्लैक कर देता हूँ सारी का फॉन्ट का, ठीक है। तो ये हो गया जनाब आपके फॉन्ट का साइज़ सिमिलर हो गया। अच्छा, अब पढ़ते हैं आगे क्या लिखा हुआ उन्होंने। अ, यहाँ तक हमारा हो चुका है। Left hand margin column sub heading should be underline, जो सब हेडिंग है वो शुड बी अंडरलाइन होनी चाहिए लेफ्ट हैंड। अच्छा, अब यहाँ तक हो गई इसकी स्पेसिंग। अब सब हेडिंग कौन सी होती है? अगर सपोज मैं 1.0 कर रहा हूँ ना, तो ये मेरी मेन हेडिंग है, तो इसको मैं हेडिंग 1 कह सकता हूँ, ठीक है। और इसको मैं ब्लैक कर दूँ और अपनी, अ, डिज़ायर्ड के अंदर लेता हूँ 12 ब्लैक, और ये अब ये होगी मेरी हेडिंग 1। अच्छा, अब अब ये 1.0 है। अब अगर मैं कोई नई हेडिंग दूंगा ना तो वो होगी, ये हेडिंग अगर मेरी 1.0 है, मैं मिसाल दे रहा हूँ आपको, ठीक है। तो मेरी नई वाले आने वाली हेडिंग होगी, ये अगर 1 है तो वो होगी 1.1, 1.2, 1.3, मैं यहाँ पर, और वो वाली होगी सब हेडिंग। वो कह रहा है कि जो यहाँ पर अगर सपोज ये सब हेडिंग, सब हेडिंग है इसकी, तो मैं इसको हेडिंग टू बोलूँगा यहाँ से और साथ में इसको अंडरलाइन कर दूंगा और मैं इसको बोल दूंगा कि जनाब ये है मेरी सब हेडिंग, ये भी बारह होगी और बोल्ड होगी, ये होगी सब हेडिंग और ये अंडरलाइन होनी चाहिए। तो ये था जनाब वो स्पेसिंग का तरीका जिसे आप सिंपल सा काम करने के फ़ौरन बाद आपने अपनी document को थोड़ा सा इंसान के बच्चों वाली शक्ल दे दी है। तो अब मुझे रिमूव करना है सिंपल ये हेडर की सेटिंग को, तो मैं यहाँ पर जाता हूँ सिंपल इंसर्ट में और इंसर्ट में मैं यहाँ पर फुटर की सेटिंग, हेडिंग, हेडर की सेटिंग पे जाऊँगा और यहाँ से हेडर को सिंपल रिमूव कर दूंगा। तो ये जनाब आ गया मैं, ले जनाब I am in market now. ये ले जनाब, ये वही वाली assignment है जो अब थोड़ी थोड़ी सी आपको लगना शुरू हो गई कि यार वाकई किसी प्रोफेशनल बंदे ने लिखी है। अगर मुझे कोई इमेज देनी है तो मैं इमेज दरमियान में दूंगा, मैं कोई भी यहाँ पर इमेज आपको इंसर्ट करके दिखाता हूँ। ये मेरे ही एक डॉक्यूमेंटेशन की है जिसके अंदर मैं, अ, मतलब एक ड्राइंग बना के बता रहा था कि इस प्रोजेक्ट को मैं ऐसे करूँगा। तो इसको मैं सिंपल सेंटर्ड कर देता हूँ और ये देखिए आगे थोड़ी सी लुक, और इसकी मैं कैप्शन को भी ऐड कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो को लंबा होने से बचाने के लिए मैं कैप्शन ऐड नहीं कर रहा। और एक और बात फाइनल मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो याद रखें अगर आपकी assignment सात आठ पेजेस से ज़्यादा की है या हो सकती है तो आपका जो है लाजमी तौर पे आपने रेफरेंस टेबल को लाजमी, टेबल ऑफ कंटेंट को लाजमी आपने ऐड करना है। उसको कैसे करना है, जब आप हेडिंग वन और हेडिंग टू दे देंगे ना, तो उसके बाद आपने सिंपल अगर सपोज यहाँ पर आपने अपना वो टेबल ऐड करना है ना यहाँ पर, तो जब आप यहाँ पर ये हेडिंग वन और हेडिंग टू दी होगी ना, तो जब मैं आप सिर्फ आपको टेबल ऐड करके फटाफट दिखा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाए तो फिर सारे एतराज़ करते हैं कि वीडियो सर ज़्यादा लंबी थी, तो मैं कोशिश करूँगा कि उसको अवॉइड करूँ, ठीक है। अब चूंकि मैं यहाँ पर हेडिंग, इसको हेडिंग वन का है, इसको हेडिंग टू का है, तो देखते हैं टेबल ऑफ कंटेंट हमें क्या देता है। तो मैं यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट जब ऐड करूँगा ना, ये देखें खुद ब खुद टेबल ऑफ कंटेंट ऐड होता जाएगा। आपने बस हेडिंग वन और हेडिंग टू देते जाना है और यहाँ पर टेबल ऑफ कंटेंट आ जाएगा, खुद ब खुद ये यहाँ से आपके पेज नंबर को भी ऐड करता जाएगा। तो this was all from today's video. At the end मैं छोटा सा एक कंपैरिजन आपके सामने रखता हूँ, आपको बताता हूँ कि कंपैरिजन करते हैं अब इस वाली assignment का जिसको मैक्सिमम पाँच मिनट लगे या दस मिनट लगे इसको ठीक करने में, और मेरी प्रीवियस assignment का। तो ये खुली हुई है, हम ज़रा चलते हैं अपनी प्रीवियस assignment की तरफ। ये लें भैया, ये थी प्रीवियस assignment, बच्चों वाली, डिफरेंट इमेजेस, कलरफुल इमेजेस और नाम लिखा है और पता नहीं क्या क्या किया है। और इसी assignment को जब मैंने थोड़ा सा प्रोफेशनल लुक दी तो ये देखिए, अब ये तो बाकायदा ऐसे लग रहा है कि जैसे किसी रिसर्च पेपर का पार्ट है। अगर आप ऐसी assignment लिख के देंगे तो आपके टीचर आपसे खुश हो जाएंगे और खुश होकर ज़्यादा सारे मार्क्स देंगे आपको। जैसे अभी आप खुश होकर नीचे जाके फौरी तौर पर इस चैनल को सब्सक्राइब करने वाले हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, नए आने वाले कंटेंट राइटर्स को और नए आने वाले वो लोग जो नए नए फ्रीलांसिंग में आ रहे हैं उनको और स्टूडेंट्स को इस चैनल का बताइए, उनसे शेयर कीजिए, उनको लिंक दीजिए कि भाई यहाँ पर आ जाओ न्यू गाय इन मार्केट, और मैं आपको वेल रिसर्च कंटेंट पहुँचाऊँगा। This was all from today's video, thank you very much.